किचन क्राफ मा तमारा बदानू हार्दिक स्वागत चे आजी आपने राजस्थान नी आगवी ओलखेवी दाल बाटी बनावीशू डाल बाटी एवी डीश यानी सदे तमारे कोईज भी जी वस्तुनी जरूर नथी पड़ती डाल बाटी टेस्ट मा खुबत चरस लागेशे आजी आपने राजस्थानी ट्रेडिशन थी डाल बाटी बनावीशू जहनो टेस्ट खुबत चरस लागेशे तो चलो आपए रेसीपी शरू करिए जो तमें चैनल पर नवाच हो तो चैनल ने सब्सक्राइब करवानू ना भूलता सब्सक्राइब करू बेल्कुल फ्री शे आने रोज आवी नवी नवी रेसीपी माटे बाजुमारेला बाईल आइकान उपर क्लिक करीदो जेथी दरिक नवावडेन नोर्टिफिकेशन तमने मळे अईया गडी में एक कप दाल लिदी छे जनी अंदर में तुवेर नी मघनी फोत्रावाडी अडदी अने चालानी दाल लिदी छे चारेवनु प्रामाण में सर्खू राख्यू छे दालने आपणे सरस रीते बैथी त्रौवार पानी थी धोईलेवानी छे दालनी उपर घनीवार पावडर लगाडेलो होई छे तो इबद्धोत सरस रीते निकली जाई प्रामाणे आपणे दालने धोवानी छे आउ एकदम क्लीन पानी मले त्यां सुदी आपणे धोईलेचू त्रौवार धोसो ताउ क्लीन पानी मल छे पछी आपड़ा एने डारेक कुकर माज बाफवानी छे एने पलाडवानी जरूर न थी मिडियम फ्लेम उपर आपड़ा एने बै विसल आवे त्यां सुदी प्रेशर कुक करवानू छे आपड़ी जे या दाल छे एही लगबग 9 टका जेटली आपड़े बाफवानी छे 10 टका जेटली आपड़े बाकी राखवानी एटले के थोड़ी ये कड़क रहवी जोईए मिडियम फ्लेम पर एने करीशु त्या सुदी आपड़े बाटीन लोट बांधिये तो इन्या गड़ी में 1 कप गवनों जाड़ो लोटली दो छे आणे 1 कप आपड़े जे रोटली बनाविये छे नोर्मल लोटली दो छे हवे निंदर स्वात प्रमाणे मीठू नाखवानू छे आणे 1 टीस्पून खावानों सोडा नाखवानों छे वन्थड कप आपड़े मोण नाकीसु आणे आणे बरापर सरस्रीते मिक्स करीसु आपड़ो जे बाटीनो बद्धुज लोट छे सरस्रीते मोण वालो थाई जवो जो ये आ प्रोस्तेस खूब जरूरी छे बद्धुज लोट सरस्रीते मोण वालो थाई पछी जापड़े नी अंदर पाणी नाखवानू छे अईया गड़ी में त्यारे अड़ो कप पाणे लीदू छे बाटीनो लोट आपड़े परोठा करता थोड़ो कठन राखवानू छे पापड़े जे कड़क भाखरी बना वीचे वो कठन नथी करवानू जो तमे बाटीनो लोट कठन राखवानू थोड़ो थोड़ो पाणी नाखवू जे थी तमारो लोट धिलो ना थाई जाई अने तमने आइडिया आवे के हजू आपणने किटला पाईनी जरूर पड़ से तमे जे घहूलो छो एना उपर पण पाणी नो अधार छे के घणी वर घणा लोट नी अंदर पाणी वधारे जुईतू होई छे अईया अगडी में टोटल थ्री फोर्थ कप एटले के पाणो कप पाणी लीदू छे लोट आपणो बंधाई गओ छे तमे जोई शको चो एक के ओ छे लोट बंधाई जासे एटले तमे जे वासनमा लोट बांगियो असे ए अने तमारा हाथ बनने एकदम क्लिन थाई जासे हवे लोट ने आपणे ढहांकी अन्ने 15-20 मिनिट रेस्ट आपीसू अपणी दालक त्यारे बफ़ाई गई छे मैंने 22 सल सुधी प्रेशर कूप करी छे दाल बाफ्तियोक ते अंदर में बुवधारे पाणी नतू नाक्यो तमे जोई शक चो आप रमाने बफ़ाया पची पन दाल थोडी छुट्टी रह चे तो एवी रीते आपणे दाल बाफ्वानी छे मैं आगडी वगार मुक्यो छे 4 टेबल स्पून तेल दीदू छे एमा एक टीस्पून आपड़े जीरू नाक्वानू छे जीरू फूटे एटले थ्री फोर्थ टीस्पून जिटली आपड़े हिंग नाक्वानी छे आदाल नी अंदर हिंग नो टेस्ट खुपसरस आवे शे आ एक चमची में लसन नी चटनी लीदी शे जिमें तमने चैनल उपर बताडे ली शे लसन नी चटनी नापड़े तेलनी अंदर सरस रिते सातलवानी शे गैसनी फ्लेम में अत्यारे अवे स्लो करी दी दीछे पैला मीडियम हाती चटनी सरस रिते संतलवी जाए पछी आपड़े एनी अंदर एक टामेटू मिक्स करवानू शे टामेट आने में छेनी लीदूतू अने मीडियम साइज नू शे टामेटू आड करया पछी एक थी ब्य मिनिट माटे आपड़े ने सातलवी सु अईया अगड़ी में मिठू नाक्यू चे स्वात प्रमाणे बै टेबल स्पून धाना जीरू पावडर एक टेबल स्पून लाल मर्चु एक टीस्पून हलदर हाव टेस्पून गरम मसालो एक कप हवे पाणी आड करी सु पाणी आड करी सु पाणी आड करी ने आपड़े गैसनी फ्लेम ने थोड़ी वार माटे फास्ट करी सु जी थी पाणी उकळवा लागे बिजू अडधो कप एले टोटल में यागड़ी दोड कप पाणी आड करी शे आप रामाने पाणी उकळवा एटले गैसनी फ्लेम ने आपड़े स्लो करी देवानी हवे आपड़े जे दाल बाफी ने राखी शे ए आणी अंदर आपड़े याड करवानी शे तमें जोई शोकोचो कि दाल बफवाई गया पची पन छुटी इले के एक बिजाती अलग दिखाये चे तो आप रमाने तमारे दाल बाफवानी चे जो तमारी दाल वधारे बफवाई जासे तो जहरे तमें आवरी ते पांथी 10 मिनिट उकाल सो तो इवधारे रगडा जेवी थाई जसे तो दाल बाफवती वक्ते तमारे आवाद नू ध्यान राखवानू शे अने आपड़े 10-15 मिनिट माटे उकाली सो श्लो फ्लेम पर त्या सुधी आपड़े बाटी तेयार करी लए लोटने आपड़े एक वर आप्रमाने मिक्स करी लए सो बराबर बाटी तमारे जे साइज नी जोईती होई साइज नी तमे तेयार करी शको चो अत्यारे हो मीडियम साइज नी बाटी बना उच्छू आना थी मोटी पन बाटी बनती होई चे अने आना थी नानी पन बनती होई चे बाटी ने आपणे सरस रीते मिक्स करवानी चे एनी पर कोईपं आवी क्रेक्स न रहेवी जुए जो आप्परमाणे क्रेक्स हाउती होई तो तह हमारे एने ज़एन करी लेवानी चे इटले के लोटने सरस रीते तमें बै हातनी वच्चे मसोन सो तो तमारी बाटी जेशे सरस मिक्स थाई जसे आ प्रमाने तयार थाई जाई पछी आपणे बै अंगली वथी आने प्रेशर आपी आने आ प्रमाने निशान करी लेशो तो आ प्रमाने आपणे बद्दिश बाटी तयार करवानी चे बैक अप लोट माथी साथ बाटी तयार थाई चे मिडियम साईज ने 15 एक मिनिट टाइम थाई गोँछे अने डाल जे चे आपणे उकली गेचे दाल बाफेली हती एटले आपणे बोग उकालवानी जरूर नथी तो गैस बंद करी लेशू आपणे अने अनी अंदर कोद मिर नाखी शू अईया मैं बाटी नो कुकर गरम थवा माटे मुकी दिदो छे तो एनी जे जाली होई छे एनी पर आपणे बाटी कूटवी देशू जो तमारी पासे बाटी नो कुकर ना होई तो तमें अल्यूमिनम नी कडाएनी अंदर एक स्टैंड मुकी अने अवेर इतनी काणा वाली जे जाली होई एनी पर बाटी मुकी अने एनी उपर ढाकान ढाकी ने पन तमें बनावी शको छो 3-4 मिनिट पछी आपणे बाटी ने उल्टावी देशू बाटी बनवामा लगभग 15-20 मिनिट जेटलो टाइम लागेचे गैसनी फ्लेम ने आपणे एकदम स्लो राखवानी शे अन्ने दर 3-4 मिनिट आपणे बाटी ने फरावतार हेवानू छे जेती बाटी बनने सरस्रीते सेकाई जाए बाटी ने प्रामाने फरावतार हेवा खुब जरूरी शे अवे 22-3 मिनिट मा आपणी बाटी तयार थाई जासे गैस बन करी लेशू बाटी तयार थाई जाई पछी आपडे एन्ने चारकॉल इफेक्ट आपी शू गाणके आपडे बाटी गैस पर बनावी छे जहरे तमे बाहर जे बाटी खाऊ छो ए चुला पर बनी होई छे तो ए 22 फ्लेवल आव माटे आपडे चारकॉल इफेक्ट आपीशू बाटी ने आप्रमाणे बे हातनी वच्चे सेज दबाव सो तो आप्रमाणे एन्नी अंदर क्रैक्स आउसे हवे आपडे एन्ने घीनी अंदर डिप करवानी शे एक वाटकी मा घीलाई आने बाटी ने इमा हवे आपडे जे कॉल्सो घरम करेओ छे एन्ने एक वाटकी मा लेवानो आने एन्नी उपर आपडे एक थी बैचमची घीनाखवानो छे आप रामाणे तमे घीनाख सो एटले एमा ती धुमाडो निकल से और एन्ने आपडे बाटी नी वच्ची मुकी आन्ने एन्नी उपर एक ढाकन ढाकी देईशू अने दस्ती पंदर मिनी ट्रेवा देईशू आउ करवाना कारणे चारकोल नी जे फ्रेग्रांस से एवद दीज बाटी मा उसे अन्ने बाटी तमे जे बार खाओ छो जे चुलामा बनेली होईचे एन्ना जेवूज एन्नु फ्लेवर आउसे तो ता यार्शे आपनी दाल बाटी एन्ने मेला सर्नी चटार